साई की बात। बच्चे, कल सुबह तुम्हें बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है मेरे बच्चे। एक बहुत बहुत बड़ी खुशखबरी। हाँ मेरे बच्चे, इस संदेश ने तुम्हें चुना है तो खुशखबरी भी तुम्हारी ही होगी ना? तुम्हें क्या लगता है कि ये इस खुशखबरी तुम्हारे लिए नहीं है? ये संदेश तुम्हारे लिए नहीं है? तो फिर तुम कल सुबह ही देख लेना, तुम्हारा जितना शक है ना, वो सब निकल जाएगा। तुम्हारे अंदर से जितना भी शक है ना मुझे लेकर, वो सब निकल जाएगा। कल सुबह तुम देखना कि तुम्हारे लिए कितनी बड़ी खुशखबरी मैं भेज रहा हूँ। तुम जानते हो कि तुम परम सौभाग्यशाली हो मेरे बच्चे। मैंने तुम्हें चुना है मेरे बच्चे, और जल्द ना तुम किसी खूबसूरत से रिश्ते में बंधने वाले हो। तुम्हारे परिवार में कोई सदस्य जुड़ने वाला है, तुम्हारे परिवार में एक संख्या और बढ़ जाएगी। एक बहुत प्यारा रिश्ता तुमसे जुड़ जाएगा, बहुत प्यारा रिश्ता, और बहुत अनोखा रिश्ता होगा वो, बहुत खूबसूरत रिश्ता, जिसके आने से ना तुम्हारी ज़िंदगी में बहुत बड़े बदलाव होंगे, बहुत बड़े परिवर्तन आएंगे, तुम्हारा जीवन ही बदल जाएगा, ये समझ जाओ तुम। इतना बड़ा परिवर्तन आएगा कि तुम सोचोगे ये ज़िंदगी ही पलट गई। तुम देखना इतने खुश हो जाओगे, इतने खुश हो जाओगे ना कि तुम सोच भी नहीं पाओगे कि साईं आप ऐसा कुछ भी दे सकते हो। तुम देखना। और सुनो, तुमने जितने बलिदान किए हैं ना अपनी खुशियों को पाने के लिए, तुमने जितने बलिदान किए हैं, अपने आप को इतना तुमने परेशान किया, तुमने अपनी खुशियों को हासिल करने के लिए इतनी मेहनत की, सब कुछ किया, इतने त्याग किए, इतने बलिदान दिए ना, लेकिन अब वो नहीं करने पड़ेंगे, बिल्कुल नहीं करने पड़ेंगे, क्योंकि अब मैं तुम्हें वैसे ही सब कुछ दे दूंगा, सब कुछ दूंगा। तुम्हारे अंदर से ही, तुम्हारे भीतर से ही ना एक ऊर्जा सुशोभित होगी, और वो ऐसी ऊर्जा होगी ना कि तुम जो करोगे, जहाँ करोगे, जैसा मर्जी करोगे वैसा हो जाएगा। और जहाँ तुम जिससे बात करोगे हर कोई तुमसे आकर्षित होगा, तुम्हारी बातों से आकर्षित होगा। तुम जिससे भी बात करोगे ना तो वो तुमसे इतना आकर्षित होगा, इतना आकर्षित होगा ना कि वो तुम्हें कभी छोड़ना नहीं चाहेगा। इतना तुमसे लगाव करने लगेगा, इतना प्यार करने लगेगा, और तुम सबके प्यारे बन जाओगे एक दिन, तुम देखना। और ऐसी जादू की छड़ी घुमाने वाला हूँ ना मैं, ऐसे जादू की छड़ी घूमेगी, ऐसे घूमेगी ना, तुम देखना कि तुम्हारी आर्थिक स्थिति में इतना बदलाव आ जाएगा, इतना बदलाव आ जाएगा कि तुम पहले कहाँ थे और अब कहाँ हो ना, तुम्हें समझ में आ जाएगा। और सुनो मेरी बात, स्वप्न जो देख रहे हो वो साकार होने का समय आ चुका है मेरे बच्चे, और धन की कभी कमी नहीं आएगी तुम्हारे पास। तुम क्या सोच रहे हो धन की कमी आने दूंगा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं आएगी, धन की कमी नहीं आने दूंगा। और चारों तरफ से जहाँ जहाँ तुम जिस तरफ कदम रखोगे, जिन जिन राहों पर जाओगे, वहाँ से जीत कर वापस आओगे। ये आशीर्वाद दे रहा हूँ तुम्हें, तुम देखते जाओ।
तुम जहाँ भी परेशान थे ना, वो सब कुछ समाप्त होने जा रहा है, सब कुछ। तुम जिन जिन दुविधाओं में फंसे हुए हो ना, जो भी दुख का समय है, तुम्हारा दुविधा का समय है ना, वो ख़त्म होने का समय आ चुका है मेरे बच्चे। अब तुम्हारे सारे सपने साकार होंगे, सब कुछ। अब तुम आगे कदम बढ़ाओ, तुम्हें रोकने वाला कोई नहीं। तुम्हें रोकने वाले हटा दिए मैंने, सब हटा दिए, जो कांटे थे वो हटा दिए। अब बस तुम्हें आगे से आगे बढ़ना है और अपने मंजिल को पाना है। वो मंजिल तुम्हारा इंतज़ार कर रही है, उस मंजिल पर चलो, आगे बढ़ो मेरे बच्चे। और सुनो, जब खाली बैठते हो ना तो तुम एक पुस्तक और एक कलम लेकर ना मेरा नाम ही लिख लिया करो। साईं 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 लिखा करो, या फिर ओम साई रक्षक शरणम, ओम साई रक्षक शरणम, ओम साई रक्षक शरणम, ऐसे लिखो। देखो तुम्हारे मन में कितनी शांति आएगी। तुम्हारा मन जो चंचलता की तरफ भागता है ना, इधर से उधर, उधर से इधर, कभी किसी चीज़ पर टिकता नहीं, कुछ चीज़ों पर तुम रह ही नहीं पाते हो, स्थिर नहीं रह पाते हो, तो तुम्हारा मन स्थिर रहना शुरू हो जाएगा। और हो सके तो किताबें पढ़ना शुरू करो, पुस्तकें पढ़ना शुरू करो। पुस्तकें पढ़नी अच्छी होती हैं। और तुम क्या पढ़ रहे हो ना, ये भी देखना ज़रूरी है कि तुम किस विषय में पढ़ रहे हो। विषय भी अच्छा चुनो जिससे कि तुम आगे से आगे बढ़ सको, कुछ आगे अच्छा करने का सोचो, कुछ अच्छा बढ़ने का सोचो तो अच्छा होगा ना। सकारात्मक चीज़ों में रहोगे तो सकारात्मकता आएगी और सकारात्मक होगा। और अगर बुरी चीज़ों में रहोगे तो फिर बुरी चीज़ें होंगी ना, है ना। और सुनो, जो तुम्हें माता की तरफ से चुनरी मिली है ना, उस चुनरी को तुम संभाल कर रखना, किसी और को मत देना मेरे बच्चे, क्योंकि वो आशीर्वाद है, माँ का आशीर्वाद जो तुम्हें मिला है। उस चुनरी को तुम संभाल कर रखना। और जब भी तुम्हारे घर में कुछ भी पूजा का कुछ भी होना तो उस चुनरी को तुम ओढ़ना मेरे बच्चे, क्योंकि वो चुनरी तुम्हारी है। वो मेरे बच्चे तुम्हारी चुनरी है, तुम्हें संभाल के रखनी है, तुम्हें आशीर्वाद मिला है। ऐसे कैसे तुम किसी और को दो? हाँ, ऐसे मत दिया करो। अगर तुम्हें आशीर्वाद मिलता है ना, तो वो आशीर्वाद सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे लिए होता है, तुम्हारे लिए काम करता है, तो तुम किसी और को मत दिया करो। अगर मैं एक फूल भी दूँ ना, अगर वो तुम्हें दे रहा हूँ तो तुम ही संभाल के रखो। ये मत सोचा करो कि तुम्हारे किसी अपने को दूँ तो उसका काम हो जाएगा, ये मत सोचो, ऐसा नहीं होगा। तुम्हें मिला है, तुम्हारे कर्मों से मिला है, तो तुम्हारा ही कल्याण होगा मेरे बच्चे, तुम्हारा ही कल्याण होगा। और सुनो मेरी बातों को, तुम्हारे अंदर ना एक बात है जो तुम किसी से कहना चाहते हो, बहुत दिनों से कहना चाहते हो, लेकिन कह नहीं पा रहे हो, तो सुनो, कह दो, डरो बिल्कुल भी मत, क्योंकि अगर डर डर के रहोगे तो कब तक बातों को छुपाते रहोगे। कह दो, जो होगा सो देखा जाएगा, मैं संभाल लूँगा। लेकिन अगर तुम्हारे मन में है तो कह दो। अपने मन में कोई बोझ नहीं रखते, अपने मन में ऐसा कुछ नहीं रखते जिस वजह से तुम परेशान रहो, तो ऐसा मत करो, कह दो, जो भी मन में है कह दो मेरे बच्चे। और सुनो, तुम्हें पानी पीना है, पानी तुम जितना पी सकते हो पानी पियो मेरे बच्चे।
पानी पीना बहुत ज़रूरी है, तुम्हारे शरीर में पानी की बहुत कमी है और तुम पानी बहुत कम पीते हो मेरे बच्चे। जितना पानी पी सकते हो पानी को पियो, बोतल भरकर अपने पास रखो, ज़बरदस्ती पियो, उसमें उदी डाल लो, उदी डालकर पियो। उदी डालने से तुम्हें अच्छा लगेगा और तुम्हारे शरीर की बहुत सारी बीमारियाँ दूर होंगी। तुम्हें अभी ऐसा लग रहा है ना कि तुम्हारा शरीर टूटा टूटा सा है, थकावट सी है तुम्हारे शरीर में, कुछ अच्छा नहीं लग रहा, कुछ भी काम करने का दिल नहीं लग रहा, मन नहीं लग रहा कुछ भी करने का। तो बस वही है मेरे बच्चे, तुम्हारे शरीर में थकावट इसलिए है क्योंकि तुम्हारे शरीर में कमज़ोरी है। तो सुनो मेरी बात को, तुम अनार का जूस पियो मेरे बच्चे, तीन चार दिन तुम लगातार अनार का जूस पियो और आराम करो। हो सके तो तुम ऐसा पौष्टिक आहार लो जिससे तुम्हारे शरीर में ताकत बनी रहे मेरे बच्चे, ताकत बनी रहे। और सुनो, दो दिन बाद तुम बहुत परेशान हो, दो दिन बाद जो होने वाला है उन बातों को लेकर तुम बहुत परेशान हो कि वो इतनी बड़ी मुसीबत तुम्हारे सर पर अचानक से आ पड़ी है कि तुम्हें समझ नहीं आ रहा कि तुम वहाँ से कैसे निकलोगे। तुम धक्के खा रहे हो, जगह जगह पूछ रहे हो कि कैसे होगा, क्या होगा और तुम वहाँ से कैसे निकलोगे। तो सुनो मेरी बात, मत हो परेशान, थोड़ी देर के लिए मेरे मंदिर आना, मेरा नाम जाप करना, उसके बाद अपने घर चले जाना, सब कुछ ठीक हो जाएगा, सब कुछ तुम्हारे पक्ष में हो जाएगा और सारी चीज़ें हो जाएंगी जो तुम चाहते हो, ठीक। और सुनो, इस बार अगर तुम विफल हो भी गए तो क्यों परेशान हो? हाँ, विफलता से कोई डरता है क्या? अगर विफल हो भी गए तो क्या हुआ, अगली बार सफल हो जाओगे। बल्कि विफलता भी एक ज़रूरी हिस्सा है, क्योंकि अगर विफल नहीं होगे तो तुम्हें बहुत सारे अनुभव नहीं मिलेंगे, कुछ लोगों की सच्चाई नहीं दिखाई देगी, बहुत सारी चीज़ें तुम्हें समझ में नहीं आएंगी। क्योंकि जब इंसान सफल होता है ना तो वो विफलताओं की चीज़ों को नहीं देख पाता, उसका अनुभव नहीं कर पाता। और वो अनुभव करना भी एक संपूर्ण इंसान के लिए ज़रूरी है, एक समझदार इंसान के लिए ज़रूरी है, एक जो ऊंचाइयों पर पहुंचता है ना उस इंसान के लिए ज़रूरी है। और इसलिए मैं तुम्हें दिखाना चाहता था, इसलिए मैंने तुम्हें इस बार विफल किया, लेकिन अगली बार सफल भी करूँगा। तो उदास होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है तुम्हें, बिल्कुल भी नहीं है, समझ रहे हो? और सुनो, जब खाना बनता है तो उसे फेंका मत करो। खाना अगर बच रहा है तो उसे बाहर किसी को दे दो या किसी पशु पक्षियों में डाल दो, लेकिन खाने की बेकदरी बिल्कुल भी मत करो। खाना मत फेंको मेरे बच्चे। खाने को या तो सुबह बनाते हो तो शाम तक खा लो, नहीं तो उतना बनाओ जितना तुम खा सकते हो, लेकिन उसे या तो किसी को दो, लेकिन फेंकना नहीं चाहिए मेरे बच्चे, कूड़ेदान में नहीं पहुंचना चाहिए। खाने की इज्जत करो, और अगर तुम्हारे थाली में एक टुकड़ा भी बचता है ना तो उसे भी उठाकर किसी गाय को, किसी गिलहरी को, या किसी कुत्ते को दे कर आओ, जिससे कि खाना इधर उधर ना फेंके। खाने की इज़्ज़त करो। और सुनो, तुम्हारे घर की जो घड़ी है ना, उसका शीशा टूटा हुआ है मेरे बच्चे, उसका शीशा या तो सही करवाओ या घड़ी बदलवाओ, ठीक है? उस घड़ी को मत रखो ऐसे, टूटे हुए शीशे को घर में मत रखो। बात को सुनना, मेरी बात को नज़रअंदाज मत करना, ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि इससे तुम्हारे घर में नकारात्मक चीज़ें हो रही हैं, बात को समझना, ठीक है? खुश रहो। आज का रात्रि साई संदेश समाप्त हुआ।